ANTARAATMA KI AAWAZ। एक सेठ थे, उनके पास लाखों रुपए की संपत्ति थी, बड़ी हवेली थी, देश विदेश में फैला कारोबार था, तिजोरियों में बंद पैसा था। एक दिन एक महानुभाव उनसे मिलने आए। बातचीत में उन्होंने कहा, सेठ जी, अब तो महंगाई बेहिसाब बढ़ गई है, चीजों के दाम दुगने हो गए हैं, आपकी संपत्ति भी बढ़कर अब करोड़ों रुपए की हो गई है। सेठ ने गंभीरता से उनकी ओर देखा, फिर बोले, मेरी संपत्ति करोड़ों रुपए की? उन महानुभाव ने मुस्कुराकर कहा, सेठ जी, आप घबराइए नहीं, मैं राजस्व विभाग का आदमी नहीं हूं। मैंने तो सहज भाव से कह दिया था कि चीजों के दाम बढ़े हैं तो आपकी जमीन जायदाद के दाम भी बढ़ गए होंगे। सेठ बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के आदमी थे। विरक्त भाव से उन्होंने कहा, मेरी संपत्ति है कहां? जिसे तुम मेरी संपत्ति कहते हो वो मेरी कहां है? जिसे मैंने दूसरों की भलाई के लिए खर्च किया वही संपत्ति मेरी थी। अब जो बची है उसका मैं स्वामी नहीं, न्यायी हूं। वो संपत्ति समाज की है, उसमें से मैं जितना खर्च करूंगा उतनी मेरी हो जाएगी। महानुभाव आगे कुछ नहीं कह सके। सेठ ने जो कहा था वो उनकी ANTARAATMA KI AAWAZ थी।